तो गालिब को मैंने लिया गालिब में बड़ी मुश्किल गजल मुझे दो दी गई और जिसमें मेरी नैना देवी ने की बहुत और अब वो भी नहीं रहे बड़े स्कॉलरली पढ़े लेके इनसान थे खास्तोर से उर्दू में कौकप दुरी कहते हैं जब वो हॉल में पहु दिया कोई वर्ड तो खेर उन्होंने मेरी बड़ी मदद की आहां को चाहिए एक उम्र असर होने तक कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक हमने माना कि तगाफुल ना करोगे लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुम को ख़बर होने तक तो मतलब मैंने वो as a solo dancer गजल की प्रस्तुती की और I was very much appreciated papers ने बड़ा लिखा मेरे बारे में और पूरा साहित्य को मैं ले आई और अब तक लेती रहती हैं मैं बहुत पढ़ती थी समझती थी और बड़े scholarly लोगों ने मेरी मदद की पंडित विद्याने वासमिश्र संस्कृत आचार्य वो तो इनकी शायद चार पांच साल हुए पांच-छे साल हुए तब रोड एक्सेडेंट में उनकी मृत्यू हुई तो मतलब ऐसे लोगों का मुझे सहरा मिला पंडित विद्यानिवासमिश्र जी डॉक्टर सुरेश अवस्ति इंधुजा अवस्ति उनकी वाईव इन सब लोगों ने मेरी बड़े मदद की कपिला जी ने भी बहुत मदद की थी मेरी कपिला जी ने बलकि जब मैं रियास करती थी भारतिय कला केंदर में तो एक लंडन से आय थे और वो बहुत बड़ा फेस्टिबल शुरू कर रहे थे सांस्कृतिक फेस्टिबल in London, Royal Festival Hall, Queen Elizabeth Hall में और काफी टूरिंग भी हमने करी तो 1969 में इंदरानी रह्मान was the leader and there were Jhaveri sisters and myself for Kathak Jhaveri sisters were there for Manipuri and we were taken to London by Birendra Shankar who was then a nephew of Pandit Rabhi Shankar ji उन्होंने फेस्टिबल शुरू किया बहुत स्टाइल से और बड़ी आर्टिस्टिकली बहुत सुंदर फेस्टिबल और बड़े बड़े टॉप आर्टिस्टिबल के आर्टिस्ट्स हरी प्रशाद चौरसिया, शिवकुमार शर्मा, गिर्जा देवी जी सभी लोग उनके फेस्टिबल में जाते रहें मैं आई वस फॉर्चुनेट कि उन्होंने मेरे को बहुत बार वो लेकर गए लंडन मैं आई करता तो मतलब यह था कि इस तरीके से मैं एक सोलो टूरिंग में थी और जाती रहती थी और परफॉर्म करती थी अज़ा सोलो आर्टिस और बहुत तारीफ निकलती थी प्रेस में मेरी तो मतलब कहने का यह है कि वेन यूर पैशनेटली इन लव विद यूर आर्ट दें इस तिंग हैपन्स मेनत मेनत बहुत जरूरी है